हेलो दोस्तों, welcome to E education channel. आज हम नोटिफिकेशन जो डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, इस नोटिफिकेशन में नंबर ऑफ़ वैकेंसीज अप्रॉक्स देखेंगे कितनी वैकेंसीज हैं इसमें, बट आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है इसमें रिटर्न एग्जामिनेशन नहीं है, ना ही इंटरव्यू है। No written examination, no interview. और इसमें सैलरी स्ट्रक्चर पचास हज़ार तक है। हम देखेंगे कैसे फॉर्म फिल करते हैं इसको। और उससे पहले अगर आप ई education चैनल पर नए हो दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे, राइट। चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन में। देखिए सिलेक्शन प्रोसेस जो है आपको हम देखेंगे, प्रोफाइल क्या है, एवरीथिंग हम देखेंगे, देख लेते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस जो है आपका है, सिलेक्शन प्रोसेस में जो है आपका 75% जो मेरिट बेसिस पे होगा ये सिलेक्शन, जिसमें बीटेक और बी बीएससी जो और वर्क एक्सपीरियंस के बेसिस पे होगा। बीटेक 75% जो आपका जो वेटेज होगा वो बी बीटेक बीएससी का जो आपका स्कोर कार्ड है उसके बेसिस पे होगा। 10% जो है आपका marks related work experience, right, उस उसका होगा। जैसे कि 2.5 marks for minimum stipulated work experience and additional 1.25 marks for every additional six months of relevant experience up to ten marks, ठीक है, इसका मिलेगा। और जैसे कि एक साल का आपको ढाई नंबर मिल जाएंगे, एक साल का ढाई नंबर। तो उसी तरह अगर आपका जितना एक्सपीरियंस है तो उसके हिसाब से आपको 10 मार्क्स में से मिल जाएगा, राइट। जैसे कि आपका पाँच साल एक्सपीरियंस है तो पूरे 10 नंबर आपको मिलते हैं, right. Candidate will shortlisted interview based on the, और जो आपको जो रेस्ट हो जाएगा आपका पंद्रह परसेंट वो हो जाएगा आपका इंटरव्यू का, और इसमें सेलेक्ट हो जाएगा वन बाय मतलब पंद्रह परसेंट जो इंटरव्यू का है उसमें जैसे कि हंड्रेड वैकेंसीज है तो उसमें पाँच सौ लड़कों को बुलाया जाएगा और इंटरव्यू के लिए, राइट, फाइव टाइम। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है इसका, अप्लाई कैसे करना है। आप आपको अप्लाई कीजिएगा। Project Engineer की वैकेंसीज है मेडिकल डिवाइस में, मेडिकल इसका जो पार्ट है उसमें वैकेंसीज है मेडिकल डिपार्टमेंट में, right. For exporting manufacturing S B U Bengaluru complex, the last date of 26 अगस्त तक लास्ट डेट है दोस्तों, फॉर्म फिल कीजिएगा, राइट। देख लेते हैं एग्जैक्ट एलिजिबिलिटी क्या है, किस किस डिपार्टमेंट, किस किस मतलब जो भी ट्रे, ट्रेंड है, स्ट्रीम है, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, कम्युनिकेशन उसमें, राइट। एग्जामिनेशन फ़ी 500 है जनरल इकोनॉमिकल सेक्शन और ओबीसी के लिए, और जो एससी एसटी कैंडिडेट हैं राइट, उनके लिए कोई भी एग्जामिनेशन नहीं है। S C S T P W D candidate are exempted from the payment of application fee. S B I collect reference number, आपको जो है ये चेक जो चलान है वो एस बी आई ब्रांच में जाके आपको बनवाना पड़ेगा। आप जब फॉर्म फिल करोगे तो निकलेगा चलान, वहाँ पे तीन पार्ट होंगे चलान का, जिसमें एक पार्ट बैंक रखेगी, एक पार्ट आप रखोगे रखोगे और एक पार्ट जो है उसका रेफरेंस नंबर जो है वो जाएगा आपको फॉर्म फिलिंग कर में यूज होगा, राइट। अब ये डॉक्यूमेंट है टेंथ का सर्टिफिकेट और आपका जो है डिग्री का certificate and all semester marksheet जो है आपको इसमें लगाना पड़ेगा, राइट दोस्तों। उसके बाद इस सब में देखिए आपका जो है मेडिकल इंश्योरेंस होगा। और इसमें सबसे अच्छी बात है कि ऐसा कैंडिडेट ही फॉर्म फिल कीजिएगा। ये देखिए ईमेल आईडी है, जहां अगर कोई डाउट है you can contact on this number और you can mail by this, right. और अगर आपको डाउट है तो आप डायरेक्ट कमेंट कीजिए, मैं आपको हेल्प आउट करूंगा, राइट। और इसमें जो है सबसे अच्छी जो बड़ी बात यह है, इसमें जो है आपका ये देखिए क्वालिफिकेशन है, मैं बताऊंगा वो बात। Project engineer मेडिकल डिवाइस में है, है ना। मेडिकल डिवाइस जो है बेल जो बनाती है उसको एक्सपोर्ट के लिए उस डिपार्टमेंट में है। बी बी टेक जो है electronics, electrical communication, electronics, telecommunication, telecommunications, mechanical, electrical, electric, electronics, है ना, इस सब डिपार्टमेंट में वैकेंसी निकली हुई है। इस सब डिपार्ट मतलब स्ट्रीम वाले फॉर्म फिल कर सकते हैं। एज है अट्ठाईस साल, ओबीसी के लिए है आपका three year extra, S C S T के लिए फाइव ईयर एक्स्ट्रा, राइट। उसके बाद जो है इसमें आपका फर्स्ट ईयर जो है आपका सैलरी हो जाएगा पैंतीस हज़ार, सेकेंड ईयर चालीस हज़ार, third year forty five thousand और fifth year fifty thousand per month you will get salary. और जो मैं बात बताने वाला था वो ये है, only those candidate who are willing to travel extensively and relocate, मतलब आपको ट्रैवल करने में मज़ा आता हो और आप कहीं भी रीलोकेट कर सकते हैं पैन इंडिया में, तो वही फॉर्म फिल करेंगे। नंबर ऑफ वैकेंसीज देख लेते हैं कितनी है। नंबर ऑफ वैकेंसीज देखिए प्रोजेक्ट सिक्सटी वैकेंसीज है, यहाँ ब्रेकअप दिया हुआ है और सैलरी स्ट्रक्चर दिया है। District headquarter in various state में आपका पोस्टिंग होगा, राइट। ये रहा भारतीय इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बेंगलुरु, है ना। इसमें जो है आपका मेडिकल डिवाइस जो है वो export manufacturing S B U Bengaluru में, जो जहाँ के आपको काम करना है। Thank you for watching this video. Video पसंद आए तो शेयर कीजिए, ई education चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for your recruitment process. Thank you.